हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे pig iron के बारे में। Pig iron kya hota hai ये जानेंगे, pig iron के कंपोजिशन के बारे में जानेंगे इस वीडियो में, और जानेंगे हम pig iron के यूजेस। साथ में हम ये भी जानेंगे एनिमेशन के द्वारा कि pig iron जो है वो कैसे प्रोड्यूस किया जाता है, कौन से फर्नेस में यूज़ किया जाता है, इसके साथ क्या-क्या एडिटिव्स यूज़ किए जाते हैं, और पूरा प्रोसेस हम जानेंगे pig iron के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा अंत तक। Pig iron यानी कि कच्चा लोहा, जिसे कि ढलवा लोहा भी कहा जाता है। Pig iron स्टील इंडस्ट्रीज में एक intermediate प्रोडक्ट है और जिसे डायरेक्ट यूज़ नहीं किया जाता है, यानी कि ये डायरेक्ट आपका जो है फाइनल प्रोडक्ट नहीं है, ये एक सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट है। हाँ, लेकिन इसका यूज़ करके और बहुत सारे प्रोडक्ट्स जैसे कास्ट आयरन, रॉट आयरन, इन सबको बनाया जाता है अलग-अलग फर्नेस में, अलग-अलग टेम्परेचर पर और अलग-अलग इम्प्योरिटीज़ एडिटिव्स के साथ में इसे हीट करने से अलग-अलग तरह की स्टील्स जो हैं वो प्रोड्यूस होती हैं। तो आपके pig iron में जो है कार्बन का परसेंटेज बहुत ज़्यादा होता है, 3.5 से 4.8% जो है इसमें कार्बन रहता है। इसके साथ ही इसमें इम्प्योरिटीज़ बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि ये सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट है। सिलिकॉन इसमें 1% टू 3% सिलिकॉन होता है, मैग्नीज होता है 0.1 से 1% तक, फास्फोरस होता है 0.3 से 1.5% और सल्फर 1% से कम इसमें मौजूद होता है। कुछ इस तरह के शेप में आपको जो है pig iron वो मिलता है और इसे बनाया जाता है blast furnace पे। तो इस एनिमेशन के जरिए हम समझेंगे कि आखिर blast furnace में कैसे pig iron को बनाया जाता है। Pig iron बनाने के लिए blast furnace में चार्ज करना पड़ता है इन तीनों को। पहला होता है आयरन ओर, जिसे कि हम डायरेक्ट माइंस से लेके आते हैं और उसके बाद उसमें हम ऐड करते हैं लाइमस्टोन और साथ में कोक। तो इन तीनों को जब हीट किया जाता है फर्नेस में तो एक हीटिंग जोन बनता है, जिसमें कि क्या होता है आपका मॉल्टन जो है मेटल आयरन, मॉल्टन आयरन का लेयर बनता है जो कि हैवी डेंसिटी होने की वजह से नीचे में रहता है। उसके ऊपर में आपका बनता है मॉल्टन इम्प्यूरिटीज़ का एक लेयर बनता है। और यहाँ पर इस फर्नेस में दो पॉइंट रहती हैं, दो पोर्ट्स रहती हैं, जहाँ से स्लैग को अलग कर लिया जाता है और आपके मॉल्टन आयरन को अलग कर लिया जाता है। यहाँ पर जो मॉल्टन आयरन आपको मिलता है वही आपका pig iron है और उसे शेप्स में, अलग-अलग शेप्स में जो है वो इस तरह से ढाल लिया जाता है और फिर उसके छोटे-छोटे बार बनाकर उसे फिर से यूज़ किया जाता है, ट्रांसपोर्ट किया जाता है कहीं भी।
और फर्दर फिर उसे दूसरे फर्नेस पे, जैसे कि कपोला फर्नेस हो गया, इन सब में स्क्रैप के साथ में और स्पंज आयरन के साथ में मेल्ट करके फाइनल जो आपका है कंटिन्यूस कास्टिंग मशीन्स में भी डायरेक्ट यूज़ किया जाता है और वहाँ पर आपका बिलेट्स, ब्लूम्स, इन सबको फाइनल प्रोडक्ट के रूप में निकाला जाता है। तो ये था आपका pig iron. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए एक परसेंट भी हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।